कर्मजं बुद्धियुक्ता हि फलं त्यक्त्वा मनीषिणां जन्मबंध विनिर्मुक्ताः पदम गच्छन्त्यनामयम्। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज का कार्यक्रम गुरुवार का है, जहां मैं आप लोगों के बीच उपस्थित हूं एक योग लेकर के, जिसका नाम है इंद्र योग। जन्म कुंडली में प्रायः दो ग्रहों का परिवर्तन होता है, दो ग्रह आपस में स्थान परिवर्तन करते हैं। जन्म कुंडली में अगर दो ग्रह एक दूसरे के साथ बैठ जाते हैं, जिसे कि युति कही जाती है, या कुछ कई बार ग्रह एक दूसरे से संबंध बना लेते हैं, चाहे दृष्टि का हो, चाहे नक्षत्र के परिवर्तन का हो, चाहे किसी भी तरीके से अगर वो कुंडली में संबंधित होते हैं, तो कई बार वो विशेष योग के निर्माता हो जाते हैं और ऐसी स्थिति में वो एक विशेष प्रकार का योग बना देते हैं जो कई प्रकार से जातक को लाभान्वित करता है। आज आपके सामने जिस योग के बारे में आपसे चर्चा करने वाला हूं उसका नाम है इंद्र योग। कहीं जाना नहीं है और बच के रहिएगा। आपने कल का कार्यक्रम नहीं देखा है, बहुत कम लोगों ने, मेरे जितने रेगुलर व्यूअर हैं उन्होंने कल के कार्यक्रम को नहीं देखा है, तो जरा देख लीजिएगा कल का कार्यक्रम, हो सकता है आप लोगों को कुछ समझ में आ जाए। मुझे लगता है कि कल का कार्यक्रम सबसे कम चलने वाला कार्यक्रम है और ये बिल्कुल ही ठीक नहीं है। आप लोगों के कहने पे ही मैंने वो कार्यक्रम बनाया था, तो जरूर देखिए, कल का कार्यक्रम जरूर देखिएगा। आइए इंद्र योग के बारे में चर्चा कर देता हूं। सीधी सी बात है, छोटे से विषय में आपको बता दूं, आपकी कुंडली में लग्न चाहे कोई भी बन रहा हो, आपकी कुंडली में लग्न चाहे कोई भी बन रहा हो और यहां पांचवें भाव में कोई भी राशि बन रही हो, मतलब एक से लेकर के बारह तक पंचम भाव में, जन्म कुंडली का पांचवां भाव इसे कहते हैं। जन्म कुंडली का पहला भाव ये होता है, यहां से कुंडली का गिनना शुरू होता है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये जन्म कुंडली के बारह भाव और जन्म कुंडली में बारह राशियां, ज्योतिष में बारह राशियां। और जन्म कुंडली के पंचम भाव की बात आज हम कर रहे हैं, जहां जन्म कुंडली के पंचम भाव के अधिपति अगर एकादशवें भाव में बैठ जाएं, यहां पे जिस भी ग्रह की राशि बन रही हो, अगर वो यहां का अधिपति होकर के एकादशवें भाव में बैठ जाए, जैसे मान लीजिए मैंने यहां पे छह नंबर से कुंडली बनाई है, तो पंचम भाव के अधिपति कौन बने? शनि बन जाते हैं। यहां के अधिपति होकर के वो कहां बैठे हैं? जन्म कुंडली के एकादशवें भाव में। एकादशवें भाव के कहने का मतलब होता है जन्म कुंडली का ग्यारहवां खाना, जहां पे आप चार नंबर लिखा हुआ देख रहे हैं। तो पंचम भाव के अधिपति हुए शनि और जाकर के बैठ गए लाभ भाव में, और लाभ भाव के अधिपति हुए चंद्रमा, वो आ गए पंचम भाव में। ये दोनों एक दूसरे से स्थान का परिवर्तन कर रहे हैं। साथ ही साथ ये स्थिति आपकी कुंडली में बननी चाहिए जहां पे पंचम भाव के अधिपति का स्थान परिवर्तन एकादशवें भाव के अधिपति के साथ होता हो, मतलब इन दोनों के स्थानों में परिवर्तन होता हो। और एक बात जो कि इस योग के बनने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है वो ये है कि पंचम भाव में ही चंद्रमा बैठे होने चाहिए। पंचम भाव में अकेले चंद्रमा बैठे हों और साथ ही साथ अगर वो पुष्ट हो तो ज्यादा अच्छी बात है। तो वो पुष्ट कैसे होंगे? वो शुभ ग्रह बने हों, उनके आगे पीछे कोई ग्रह जरूर बैठे हों। अब यह अलग बात है कि शनि राहु ना बैठे हों, या तो गुरु बैठे हों या शुक्र बैठे हों, शुभ कर्तरी योग उनको लगा हो, यहां अकेले वो बैठे हों और पंचम भाव के अधिपति एकादशवें में हो, एकादशवें के अधिपति पंचम में हो और साथ में चंद्रमा भी बैठे हों, तो ये योग इंद्र योग हो जाता है। और ऐसी स्थिति में ये संपूर्ण लाभों को देने वाला हो जाता है। और साथ ही साथ व्यक्ति को राजा के सदृश तो बनाता ही है, इंद्र के सदृश नृप बना देता है, जो काम कला का निपुण होता है, पत्नी का प्रेमी और मालिक होता है, सुंदर पत्नी का, श्रेष्ठ कर्म को करने वाला होता है, भगवान का भक्त होता है, पूर्व जन्म के किए गए कृत्यों का लाभ इस जन्म में उसे प्राप्त हो जाता है, अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है, यश कुल का नाम करने वाला, कुल का दीपक हो जाता है। और ऐसी स्थिति में कि इंद्र योग कैसे बनता है, ये आने वाले दिनों में और भी ये कई तरीके से बनता है, इस पर भी चर्चा करूंगा। आज के कार्यक्रम में मैंने आपसे बात करी थी कि जन्म कुंडली के पंचम भाव के अधिपति अगर एकादशवें भाव में, एकादशवें भाव के अधिपति अगर पंचम भाव में और पंचम भाव में ही चंद्रमा बैठे हों तो इसे इंद्र योग कहा जाता है। मुझे पूरा भरोसा है आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब यहां पे ये देख लीजिएगा कि आपकी कुंडली में ये लग्न कौन सा बन रहा है। यहां पे जो अंक लिखा हो और यहां पे जो अंक लिखा हो, किसी भी प्रकार के राजयोगों के घटने का प्रमाण यहीं से सिद्ध हो जाता है कि वो लग्न कितने मजबूत स्थितियों में बन रहे हैं। जैसे लग्न जो भी आपकी कुंडली का बन रहा है वो कितना प्रामाणिक है। कितना प्रामाणिक होने का मतलब है कि वो कितना शुद्ध है, कितना मजबूत है और कितना श्रेष्ठतम स्थितियों में अपने आप को या अपनी स्थिति को मेंटेन कर रहा है। अब कहीं ऐसा तो नहीं कि आपकी कुंडली में लग्न के अधिपति यहां लग्न में ही बैठे हों और नवमांश में जाकर के नीच के हो जाते हों, तो ये लग्न की स्थिति को कमजोर करने वाला हो जाता है। एक छोटे से कार्यक्रम में मैंने आपको इंद्र योग के बारे में चर्चा करी। अब आइए आपको कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता के दूसरे अध्याय के इक्यावनवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है? इतनी सी बात है कि निर्विकार हो जाओ, क्योंकि वो निर्विकार है, उसमें कोई विकार नहीं है। हम नहीं हो सकते पर प्रयास तो जरूर कर सकते हैं।
और इसके लिए सिर्फ एक ही बात है जो सबसे ज्यादा आवश्यक है, और वो ये है, लाभ और अलाभ की स्थिति से अपने आप को मुक्त कर लो। जहां किसी भी प्रकार के लाभ के बारे में आप सोच करके कर्म ना करते हो और ना किसी हानि को लेकर के चिंतित होते हो। जो काम है वो है और जो करना है वो आप ही को करना है। बस उसके परिणाम के बारे में सोच करके अपनी बुद्धि और मति को कमजोर ना करिए। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। कल का कार्यक्रम जरूर देख लीजिएगा, आप लोगों ने देखा नहीं है। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।